ओम नमो श्री वेंकटेशाय। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित श्री रामचरितमानस के अरण्यकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं पहला पद से आरंभ कर रहा हूँ। अब इस पद में जिस प्रकार भरत और अयोध्या के मुख्य लोग, तीनों माताएं अब सब <clears throat> वापस गए हैं। अब प्रभु श्री रामचंद्र जी वन वास्तविक वन जीवन अब आरंभ हुआ और आगे कैसे प्रभु श्री रामचंद्र जी सीता लक्ष्मण सहित अब कैसे आगे बढ़ रहे हैं, इसका वर्णन तुलसीदास जी के शब्दों में देखेंगे। सबसे पहले पद देखेंगे और पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी हम देखेंगे। देखिए, पुर नर भरत प्रीतिमय गाई, मति अनुरूप अनुप अनूप सुहाई। अब प्रभु चरित सुनह अति पावन, करत जे बन सुर नर मुन भावन। एक बार चुनि कुसुम सुहाए, निज कर भूषण राम बनाए। सीतहि पहिराए प्रभु सादर, बैठे फटिक शिला पर सुंदर। सुरपति सुत धरि बायस बेषा, सट चाहत रघुपति बल देखा। जिमि पिपीलिका सागर ताहा, महामंदमति पावन चाह। सीता चरण चोंच हति बागा, मूढ़ मंदमति कारन कागा। चला रुधिर रघुनायक जाना, सींक धनुष सायक संधाना। अति कृपालु रघुनायक सदा दीन पर नेह, तासन आई कीन्ही चल मूरख अवगुण गेह। देखिए, सबसे पहले प्रभु श्री रामचंद्र जी से गुणों का और श्री रामचंद्र जी के बारे में तुलसीदास के शब्दों में अब देखेंगे। पुर नर भरत प्रीतिमय गाई, मति अनुरूप अनूप सुहाई। अब प्रभु चरित सुनह अति पावन, करत जे बन सुर नर मुनि बावन। देखिए, पुरवासियों के और भरत जी के अनुपम और सुंदर प्रेम का मैंने अपनी बुद्धि के अनुसार गान किया। ये मेरा नहीं है, तुलसीदास जी का शब्द है। मतलब तुलसीदास जी कह रहे हैं, क्योंकि देखिए संपूर्ण अयोध्या वासियों की और भरत जी के अनुपम और सुंदर प्रेम का मैंने अपनी बुद्धि के अनुसार गान किया। अब देवता, मनुष्य और मुनियों के मन को भाने वाले प्रभु बनाए। अब प्रभु आगे कैसे हैं, देखिए श्री रामचंद्र जी के वे अत्यंत पवित्र चरित्र सुनो, जिन्हें वे वन में कर रहे हैं। अभी तुलसीदास कर रहे हैं, अभी आगे वन में क्या हुआ अब देखेंगे। एक बार चुन कुसुम सुहाई, निज कर भूषण राम बनाए, सीता ही पहिराए प्रभु सादर, बैठे फटक शिला पर सुंदर। देखिए एक बार क्या हुआ, वन में सुंदर फूल चुनकर श्री रामचंद्र जी ने अपने हाथों से बांती बांती के गहने बनाए और सुंदर स्फटिक शिला पर बैठे हुए प्रभु श्री रामचंद्र जी ने अत्यंत आदर के साथ वे गहने माता श्री सीता जी को पहनाए। देखिए ये तो बहुत ऐसी स्थिति है, श्री रामचंद्र जी के हाथ में फूल भी गहने बन जाते हैं, क्योंकि प्रभु चाहे तो क्या नहीं होता है। अब आगे देखिए, सुरपति सुत दरि बायस बेशा, सट चाहत रघुपति बल देखा, जिमि पिपीलिका सागर थाहा, महामंदमति पावन चाहत। देखिए आगे कैसे चलते हैं। देवराज इंद्र का एक मूर्ख पुत्र है जयंत, कौवे का रूप धारण करके प्रभु श्री रघुनाथ जी का बल देखना चाहता है। जैसे महान मंद बुद्धि पिपीलिका समुद्र का ताह पाना चाहती हो, ऐसे माना जाता है। पिपीलिका मतलब उसको देखना है तो माइक्रोस्कोप चाहिए, हम अपनी आंखों से नहीं देख पाते, इतनी बहुत छोटी है, वो समुद्र को कैसे <laughs> देख सकता है। ऐसे ही यहाँ इस मंदबुद्धि, यहाँ देखिए, यहाँ मंदबुद्धि होने के कारण जयंत ने इंद्र इंद्रपुत्र जयंत का लेकिन एक निश्चित लक्ष्य भी था। क्या है? उसने प्रभु श्री राम जी के बल की परीक्षा के लिए कौवा कौवे का रूप धारण किया। तो उनको मालूम नहीं हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि <clears throat> इन लोगों का डर है प्रभु आगे रावण को मार सकता है नहीं, लेकिन ये इनका डर है, प्रभु का नहीं है। लेकिन इस प्रकार हम कृष्णावतार में भी देखते हैं, हम सब जानते हैं, जैसे इंद्र जब बार बिल्कुल <clears throat> बारिश, मतलब बारिश मतलब पत्थरों के बारिश करता है। तो पूरा गोवर्धन पर्वत को उठा के बिल्कुल अपनी अंगुली पे रख के हैं। तो यहाँ दृश्य देखिए, श्री कृष्ण अगर वहाँ के आसपास में जो ग्वाल बालक उनके मित्र, उनको लगा अरे यार कृष्ण अकेले इस पहाड़ को कहाँ रख सकता है, कहीं गिर सकता है बोल के अपने पास जो भी छोटी छोटी लकड़ियाँ होती है ना, उसके आगे लकड़ियाँ भी रखा है कि पहाड़ ना गिरे। ये तो ठीक है, उनके अनुसार बुद्धि सही है, लेकिन प्रभु श्री रामचंद्र जी के लिए क्या ज़रूरत है, इसीलिए यहाँ मंद बुद्धि ने ऐसे किया। लेकिन आप परीक्षा करना चाहते हैं तब देखो उसका फल भी मिलता है। सीता चरण चोंच हति बाघा, मोड़ मंद मति कारण कागा, चला रुधिर रघुनायक जाना, सिंक धनुष सायक संधाना। वह मूढ़ मंदबुद्धि कारण से भगवान के बल की परीक्षा करने के लिए बना हुआ कौवा क्या किया, सीता माँ के चरणों में चोंच मार के भागा। जब रक्त बह चला तब प्रभु श्री रामचंद्र ने जाना और धनुष पर सीख सरकंडे का बाण संधान किया। तो देखिए, अति कृपाल रघुनायक सदा दीन पर नेह, तासन आई कीन्ही चलू मूरख अवगुण गेह। देखिए प्रभु श्री रघुनाथ जी जो अत्यंत ही कृपालु हैं और जिनका दीनों पर सदा प्रेम बरसते ही रहता है, उनसे भी उसे अवगुणों के गर मूर्ख जयंत ने आकर छल किया। अब इसका परिणाम तो जे, झेलना ही पड़ता है। अब इस पद की व्याख्या और एक बार मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। पूर्ववासियों और भरत जी की अनुपम सुंदर प्रीति का तुलसीदास, मतलब तुलसीदास कहते हैं कि मैंने अपनी बुद्धि के अनुसार वर्णन किया। अब देवताओं, मनुष्यों और मुनियों को भाने वाला, मतलब आकर्षित करने वाले प्रभु श्री रामचंद्र जी के उस अत्यंत पवित्र चरित्र को सुनो, जिसे वे मन वन में रहकर क्या क्या किया है। एक समय सुंदर फूलों को चुनकर श्री राम जी ने अपने हाथों से भांति भांति के, मतलब तरह तरह के आभूषण बनाए और सुंदर स्फटिक शिला पर बैठे हुए प्रभु ने इन्हें आदर पूर्वक माता सीता जी सीता जी को पहनाया है। लेकिन इसी बीच में देवराज इंद्र का षटमती मंदबुद्धि पुत्र जयंत कौवे का वेश धारण कर श्री रघुनाथ जी का बल देखना, उनके महामात्य की परीक्षा लेना चाहते, महा मतलब भगवान की महिमा को परीक्षा लेना चाहते। जैसे महान मंदबुद्धि पिपीलिका समुद्र की ताह पाना चाहती हो।
और यहाँ एक निश्चित कारण से बना हुआ, लेकिन मूढ़ है, मंदमती होने के कारण कौवा सीता जी के चरणों में चोंच मारकर भाग गया। जब चोंच मारे हुए स्थल से खून बह चला, तब प्रभु श्री रामचंद्र ने जाना और धनुष पर सरकंडे का बाण संधान किया। श्री रघुनाथ जी से भी जो अत्यंत ही कृपाल है और जिनका दीनों पर सदा स्नेह रहता है, अवगुणों के गर्व से मूर्ख अत्यंत, और क्योंकि मूर्खतावश जयंत ने क्या किया, उनसे आकर छल किया। अब आगे क्या होगा हम आगे के पदों में देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।